कथित तौर पर एक बुजुर्ग आदमी को बेंगलुरु के एक शॉपिंग मॉल में जाने से मना कर दिया गया क्योंकि उन्होंने धोती पहना हुआ था। इस घटना का वीडियो इंटरनेट पर वायरल हो गया, जिससे सोशल मीडिया यूजर्स में भी रोष फैल गया। हर कोई इस वीडियो पर अपना गुस्सा दिखा रहा है और अब एक्ट्रेस गौहर खान ने भी किसान के समर्थन में एक नोट लिखते हुए इस घटना पर प्रतिक्रिया दी है। गौहर ने घटना का वीडियो शेयर करते हुए अपने इंस्टाग्राम हैंडल पर लिखा, यह बिल्कुल शर्मनाक है। मॉल के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जानी चाहिए। यह भारत है और हम सभी को अपनी संस्कृति पर गर्व होना चाहिए। किसान फकीरप्पा को बेंगलुरु के मगदी मेन रोड पर जीटी मॉल में जाने से मना कर दिया गया क्योंकि उन्होंने धोती और सफ़ेद कुर्ता पहना था। वह अपने बेटे के साथ मॉल में मूवी देखने गए थे और उनके पास टिकट भी था। हालांकि मॉल के एक गेट पर सुरक्षा गार्ड ने धोती पहने बुजुर्ग आदमी को सलाह दी कि कॉम्प्लेक्स में जाने के लिए उन्हें पैंट पहनने की जरूरत है। बुधवार को मॉल के मालिक और सुरक्षा गार्ड के खिलाफ भारतीय न्याय संहिता की धारा 126 दो गलत तरीके से रोकने के तहत मामला दर्ज किया गया। गुरुवार को कर्नाटक सरकार ने शॉपिंग कॉम्प्लेक्स को एक हफ्ते के लिए बंद करने का आदेश दिया। इस आयोजन को लेकर कन्नड़ और किसान संगठनों ने गुरुवार को विरोध प्रदर्शन भी किया। इस स्टोरी पर आपका क्या कहना है, कमेंट कर हमें जरूर बताएं। बॉलीवुड और एंटरटेनमेंट की खबरों के लिए देखते रहिए ABV एंटरटेनमेंट।